Hello guys, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में देखेंगे रेलवे आरपीएफ 2024 में जो न्यू वैकेंसी आएगी उसके बारे में। RPF SI and constable 2024 की जो वैकेंसी का शॉर्ट नोटिस है वो ऑफिशियली आउट हो गया है। इससे पहले भी एक वायरल नोटिस आया था, लेकिन उसे फिर रेलवे ने मना कर दिया था कि ये फेक नोटिस है। लेकिन कल के दिन यानी कि कल 1 मार्च 2024 था, उस दिन ये ऑफिशियल शॉर्ट नोटिस आया है कि अब ये वैकेंसीज आने वाली है और दोनों की आएगी। इसमें RPF constable 2024 और RPF SI 2024। Constable की इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी है और एसआई की काफ़ी कम वैकेंसी इस बार देखने को मिली है। दोनों की कंबाइन होकर वैकेंसी आई है। तो आज की इस वीडियो में देखेंगे आप कब से इस फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे, इसमें एज लिमिट क्या है और इसके अलावा कितनी फ़ीस आपको सबमिट करनी पड़ेगी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के time, exam pattern, syllabus, salary कितनी मिलेगी, सभी डिटेल के बारे में देखेंगे वन बाय वन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर सकते हो, एग्जाम से रिलेटेड सभी अपडेट यहाँ पे मिलने लगेगी। सो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो भारत सरकार रेलवे मंत्रालय का ही ऑफिशियल नोटिस है और आप इसे खुद भी चेक कर सकते हो W W dot dot Rozgar Samachar dot government dot in, दोनों वर्जन में होता है ये, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, तो आप देख सकते हो। सो इसमें आप देख सकते हो R P F zero one oblique दो हज़ार चौबीस और R P F zero two oblique दो हज़ार चौबीस, इसमें सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल दोनों की है। आप इस फॉर्म को जो है 15 अप्रैल से अप्लाई कर पाओगे, 15 अप्रैल 2024 से अप्लाई कर पाओगे और जो लास्ट डेट होगी वो 14 मई होगी, यानी कि एक दिन का आपको टाइम मिल रहा, एक महीने का टाइम मिल रहा है इस फॉर्म को फिल करने का। तो जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा तो आप पहले रीड करना, उसके बाद इसे अप्लाई करना। और यहाँ पे देख सकते हो वैकेंसीज की डिटेल भी इन्होंने बताई है। इसमें सब इंस्पेक्टर में यानी कि एसआई में जो है आपको ग्रेजुएशन चाहिए। आप अगर ग्रेजुएट हो कब तक, 14 मई तक अगर आप ग्रेजुएट हो सकते हो तो आप इसे अप्लाई कर सकते हो। अगर उस अगर अप्लाई अगर आप ग्रेजुएशन में अभी अपेयरिंग हो और 14 मई से पहले आपका फाइनल रिजल्ट नहीं आता है तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे, यानी कि ग्रेजुएशन की आपके पास डिग्री होनी चाहिए। और इसमें एज देख सकते हो 20 से 28 साल है। इसके अलावा ओबीसी 3 साल ज़्यादा अप्लाई कर सकते हो, यानी कि 31 साल तक, और एससी एसटी वाले इसमें 33 साल तक अप्लाई कर सकते हो, यानी कि 20 से 33 साल तक एससी एसटी वाले अप्लाई कर सकते हैं और 20 से 31 साल ओबीसी वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद कांस्टेबल में 18 से 28 है और इसमें भी सेम एज रिलैक्सेशन मिलता है। जो वैकेंसीज़ हैं वो एसआई में 452 वैकेंसी है और जो कांस्टेबल है उसमें आपका 4208 वैकेंसी है। तो ये वैकेंसीज़ का देख सकते हो डिवाइडेशन है। और टोटल इसमें जो वैकेंसीज़ आई हैं आरपीएफ 2024 में वो 4660 आई हैं, जिसमें आपका एसआई की भी वैकेंसी है और CONSTABLE की भी वैकेंसी है। तो ये देख सकते हो आप। अब बात करते हैं इसके एग्ज़ाम पैटर्न। अच्छा, इसे आप अप्लाई करने के लिए सो इसमें जो जर्नल वाले हैं उनके लिए जर्नल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए इसमें पाँच सौ रुपये फ़ीस है। ये किसके लिए है? जर्नल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए। इसके अलावा जो एससी और एसटी कैंडिडेट हैं इनके लिए टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। अब इसके एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बात करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे CONSTABLE का ये एग्ज़ाम पैटर्न है, देख सकते हो। लगभग ऐसा ही पैटर्न आता है। अभी ऑफिशियल जब नोटिफिकेशन डिटेल आएगा तो कुछ भी चेंज होगा तो मैं आपको बता दूंगा। अभी के लिए तो आप देख सकते हो ऐसा ही कुछ सिलेबस होता है जिसमें जीके जीएस के पचास क्वेश्चन आते हैं पचास नंबर के, अर्थमेटिक यानी कि मैथ के पैंतीस क्वेश्चन आएंगे पैंतीस नंबर के, और रीजनिंग में भी पैंतीस क्वेश्चन आएंगे पैंतीस नंबर के। टोटल ये नब्बे मिनट का एग्ज़ाम होता है, यानी कि डेढ़ घंटे में आपको कितने क्वेश्चन करने होंगे? सत्तर और पचास, एक सौ बीस क्वेश्चन करने होंगे। कितने मिनट में? नब्बे मिनट, यानी कि डेढ़ घंटे में एक सौ बीस क्वेश्चन करने होंगे और एक सौ बीस नंबर का ही ये एग्ज़ाम होता है। इसके अलावा अगर आपके एक क्वेश्चन सही होगा तो एक नंबर मिल जाएगा, एक क्वेश्चन गलत है तो उसमें आपके one by third negative marking है, यानी कि जीरो पॉइंट थ्री जीरो आपके माइनस हो जाएंगे। सो ये देख सकते हो। और इसके अलावा ये सैलरी दिया है इन्होंने, देख सकते हो इक्कीस हज़ार सात सौ CONSTABLE की है, पैंतीस हज़ार चार सौ इसमें एसआई की है। लेकिन जो सैलरी है वो लगभग चालीस हज़ार तो जो आपको इन हैंड मिलती है वो CONSTABLE की होती है, और लगभग फिफ्टी फाइव प्लस आपकी एसआई में सैलरी बनती है। बाकी अदर बेनिफिट मिलते हैं वो डिपेंड करता है कहाँ पे आपकी ज्वाइनिंग हुई है। तो जब भी नोटिस आएगा डिटेल तो मैं आपको सारी चीज़ें बता दूंगा। सो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you guys.